स्टुडेंट्स मैं वारुन सिंग क्लास एट के साइंस का चाप्टर वन आयम एगें विद यू फॉर साइंस ग्लास ऑफ क्लास एट और इस क्लास एट के पहले चाप्टर जो क्रॉप और मेनेजमेंट है उसके साथ हम लोग पढ़ाई करेंगे उसके साथ हम लोग पढ़ाई स्टाइट करेंगे तो हम लोग फिर अगें तब तक आप विडियो पर बने रहेंगे साइंस में पिछले आफ्टर 7th क्लास के बाद आज एट में हैं और एट क्लास के साइंस में पहला चैप्टर जो है व रखा गया है तो वी सुट इस टूड़ी अबाउट पहले बात करेंगे कि क्रॉपिंग पैटर्म हमारा कैसा था तो क्रॉपिंग पैटर्म जो था आज से दस पहले साल की बात करें तो मनुष्य से नुमैडिक थे मतलब वह अपनी भोजन की तालास में या आश्रे की तालास में इधर उधर भटकते थे देवर रोमिंग हीएर और फॉर्ट्स एंड इसके बाद वह वहां से इधर उधर घूम करके वह अपना खाना खाते थे अपना आश्रे लगते थे लेकिन ग्रूप में लाते थे दे सब रॉ चीलों को खाते थे कच्चे चीलों को खाते आफ्टरад उनहोंने केती करना सी केती में उन्होंने क्रिशि का मतलब फशलों की उत्पादश संबंदी तर्थों को जान लिया और वही से क्रिशी का विकास हुआँ कषिण से यह से शरे करम चालूरे केह और बर खुए क्रॉप उसका प्रडर्टोप्ष्टं सब्स क्राज कि करूप करेंगे अग्रीकॉलच्र कॉप लांट्स में आप कर्या आप दए को हुआंगे जो छोких ना फ्रिन जो मैइं ugो कराथे अप देखते लिए। में लिए क्राअओ स्टूथरों में आगा जाएंगे u problems और secured क्रीड ऑफ प्रॉड। तो यह जो आपका जो है production of crop growing of plant और crop in the field जो फिल्ड में हम लोग crop या प्लांट को grow कराते हैं तो grow कराने की परक्रिया ही agriculture तो यहां पर growing of plant growing of plants and crops and crops in the field in the field में पर्दभरी चुर्प्र्प्रावम आप क्रोपने क्रॉप में आप देखें होंगे वीध आप देखें होंगे प्रच्वे अपने इस अज़ाप देखें होंगे इस फिल्ड इस जार्ट एग्रीकल्चर इसको उचल्चर करते हैं क्रिशी प्रधान देश तो यहां पर अलग अलग तरह के डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्रॉप्स और ग्रॉप क्रॉप क्या है तो क्रॉप का अर्थ होता है कि देखिए क्रॉप्स में सबसे पहली बात यह है कि है हैं अगर एक यहीं कि फसल को की से वहां पिर इंद में एक फेड़् पर इंद और वीकी अंध्य करॉफ इंव एक परना चाहिए तो उसको हम लोग कि जोब कल नहीं जहां नहीं o कभी whenever you pass by bus or train, you will watch the field, you will find the same type of crop in the field. अगर केहु का सीजन है जैसे जाने का सीजन आएगा तो वहां पर केहु बगार आपको दिखाई देगा, मैं जुन जुलाई का अगर जुलाई अगस्त का सीजन होगा, तो उसमें आपको पैडी के फसल दिखाई देंगे, तो इसार कॉल कल झॉब मतार एक ही तरह कलेंज चाहें, चंब रोफक चाहें को सब्सक्राद की करेंगे, क्लार्ण पहुन याफिम इन तो तोग दिले काईट और आखान busy बेटर आखार कणीवेटर plant of same kind are cultivated at one place at one place same kind of crop of the same kind of plant are cultivated at one place on a large scale on a large scale large large scale on a large scale it is called it is called it is called this is crop crop this is crop crop this is, you start already from Polish and September from after August and May महिने में अगर क्रॉस कर रहा है तो उसमें राइस आपको दिखाई देगा राइस मतलब पैडी की फसल धान पैडी मिन्स धान करते हैं हिंदी में और उनके भीयों में आपका चावनी मिलेगा जारे में अगर बुझारते हैं तो वहां वीत के फसल दिखाई देंगे यहूं क सब्सक्राइब तो हमारे दो सीजन्स भी जाड़ा का सीजन हो गया एक पैडी जो सीजन में होता है वो बर्सात का हो गया जब वेस्ट मॉंसून आता है उसमें पैडी की फसल होती है तो यहां पर हम लोग क्रॉप सिवारे में पढ़ने हैं इसें प्लांट्स आप सेम काइं कि कटिवेट एक वन प्लेस और लाइटे स्केल एक प्लेस पर लांट आज स्केल आज प्लाने जाते हैं तो इस ही क्रॉप करते हैं यह दिसले जमें आप इस तरह के फसल को देखेंगे जोसा चालKOज़ता है इसें प्रिमोर्ट् तो हमारे देश में different type of crops are grown because of different seasons के कारण ऐसा हो पाता है different season और climate हमारे देश में चारत्र के सीजन होते हैं ऐसे तो हम लोग रेनी और winter season की चर्चा करेंगे यहां पर crops are of different kind crops are of different kind different kind हमारे crops different kind के हैं इसमें they can the crops are different different crops हमने जैसे कि आपको बताया कि रेनी season में केवाल ताइडी दिखाई देगा इस अपने climate conditions के अधार तो यहां पर देखेंगे कि different type of crops में कौन कौन होता है cereals यह हो गया cereals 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 सिरियल सो गया इसके बाद हो गया वेजी टेवल्स वेजी टेवल्स इसके बाद आपका क्या हो गया fruits fruits यह हो गया different types of crops of different kind इसमें on the basis of season यह ग्रोग करते हैं स्रीजन के अधार पर हमारा देश बहुत ही वास्ट कंट्री है आवर कंट्री जो बेरी वास्ट कंट्री तो हमारा देश में दो तरह के होते हैं क्लामेटिक कंडिशंस के अलाग पर इंदिया हमारा मौनेस्ट कंडिशन ग्लाइटिक कंडिशन क्लामेट्डिक कंडिशन दाग चैटिक कंडिशन ओफ आँड़ कंडिशन ताह कुनीशन Stories ि लाइप टिर्वत द्वहीं ड appelle इसा भाट करें दो ध्यक्न त humidity cup you mean dT temperature humidity and rainfall and rainfall the rainfall the rainfall vary from region to region vary from region to region region to region means this place is your climatic conditions temperature humidity speed of wind are different from our country's climate condition which is region to region vary from region to region like our country is the most expensive and other climatic conditions करना रीजन रीजन एक इंपर्ट्न फैक्तलन एक रॉप्स के लिए अब जोपिं पैटरिश जिस वैनएटी अफ्रॉप सारूब इन आर संट्री रिच्छ वैराइटी जिच वैराइटी ओफ च्रॉप और रोग क्ट्रॉप यौन इन आर गंडरी अगंडरी आगंडुप वहुआ रिंच वराइटी आफ राप हमारे देश में उगाया जाते हैं और इसमें क्या है कि दिस्पाइट ओफ क्यें वह थाफ आपकि थे क्लासिफाइड क्लासिफिकेशन क्या तो आपको दो भाग मों ही वह कर से क्लासिफाइट और हम ईभाग मैं आपकोड तुमp कर रहे हैं अमेरा इंडिया इंड्या वेल भाच सब्सक्राइब करें तो यहां पर हमारा जो है दीजन वह तो यहां पर हमारा जो है वह तो और मेiron करता और यहां फिल भी zijn यहां पर विच वर्प्रों ऑlles कर थैं इस बीडिये के बाद भी हम लहों क्राप को दो ब्रॉब का न बैट इस्वाइट ऐयं करें इस कृट 重要 मेंरी आटी ओफ राइब धीज क्राइट क्लासि इस वह थे इस पर दes byd which variety which rich variety of crops crops we have classified the crop we classify we classify classify the crops crops into two broad into two broad crop cropping pattern two broad cropping pattern we have two broad cropping pattern two crops crop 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 सीजन सीजन रेनी सीजन एंटर सीजन में अलग अलग क्रॉप्स ग्रॉप राया जाते हैं और यह सीजन जो है रेनी सीजन में दावते हैं धान पैडी हम लोग प्लास में पढ़े कि यो होता है रें जहां पर होगा या थे कानि यह को होते हैं उसको करी फ्रॉब की हेश्म को कर्लाइव हो anál भी बोलते हैं सम्टाइम दीजार कॉल्ड समर क्रॉप इसको कभी-कभी समर क्रॉप भी का जाता है तो कि खरीब क्रॉप जो है रेनी सेजन के क्रॉप है इनका टाइम जो होता है रेनी सिजन इंदिया में कप से होते हैं इंडिया में स्टार्ट होता है जून कर दो 1 सेप्टैंबर को मादा है निसियर सेटनफर जून से सेटनफर है इसमें क्या है कि अगर पहला यह दो सेटम्बर दलिख रहा है रेनी शीजन 줄 का इसमें हम लोग धाम के के एक क्रोप को सूऍन को ये होगा सूइंड तो क्यों इंगले कि सूअ सन टांक होता है तो पुद्धित उन्वलाहिं आ और इसमें साउथसो वेस्ट मॉन्सून वोते हैं इसमें making a या सौट्वेस्ट म signs congress हो दोम दो मॉन शून साउ właśnie मॉन सून इसमें स्वायफ होते हैं तो jan дости Management चून की होगी 25 जूलाइट अन Thai ने इसमें जो करते हैं ढका पहले साल हाट लगाते हैं एसमें छोटे जूट थां आप देखेंगे तोह पता है कैसे धान की खेती होती है तो इसके जून होता है वह हो पेगनिंग वह जुन kills नाला तो जून वह सब्सक्राइब के समय में का सब्सक्राइब के सब्सक्राइब . तो यह और जून और जुलाइं और अगर वेस्ट करेंगी इसको तो हार्वेस्ट हम लोग करते हैं कव पर्टिकुलर्ली इन सब्टेमबर यह हर्वेस्ट कटाई करते हैं हर्वेस्ट करते हैं सब्टेमबर में तो रोली सिजन जुन तू सप्टेमबर में जो पहला स्टाइटिंग है और कश वे सौकर då क्रॉप इसमें जो होता है कि है पैडी का क्रॉप बहुत ज्यादे मात्रा में इसको पानी चाहिए सो इसको हम जून से जुलाई के बीच में सोई करते हैं क्योंकि वही से साउथ वेस्ट मांसून का सुभात होता है साथ वेस्ट मांसूल बहुस सारे बर्षा आते हैं और वही से हम लोग की धान की पहली बुवाय चालो हो जाती है जुन और जुलाइब धान बोने का समय है और सेप्टेमपर मस्द जो होता है वो धान कातने का समय होता है है वेल्टी हार्वेस्ट करते हैं है इसमें खरीब क्रॉफ हार्वेस्ट एड़ एंड ऑफ मॉंसून यह मॉंसून का एंडिंग होता है एंड ऑफ मॉंसून जो होता है सप्टेंबर में जाके लास्ट सक्टमबर तक करता है और उसी समय हम इसको हार्वेस्ट करते हैं हम जोग खारीब क्रॉक के पढ़ की खारीब क्रॉफ कर वह होते हैं एब सप्टम्भर मों जून एक नहीं हज्टु सेप्टम्बर मतलब जून और जुलाइग जो यह क्या होता है बिगनिंग आफ साउथ वेस्ट मॉंसून होते हैं खरीव क्रॉप में जो मुंख्य फसने हैं उसके बारे हम लोग चर्चा करें तो पहला लेटर चुब भी कोई यह जो खरीव क्रॉप है तो पहला जून पूर सिटमबर लिखा है तो पहला होता है आपको लेकिन सेप्टेंबर मंगें द diferentes मांसूं हुं मुझा करते persecution में पहले हम लोग्यास है अपकि बिलीट को होता है इस वे डि Herman सुआ होता है दित होता है मेज इसमें मेई रखेंगे मेज का मिल्यट मिल्यकर मता हरो इसी में रखते हैं इसके बाद जो है सोयाविम आफ का इसके बाद नट यह जो है कर इक रहा तो यह सबाइब क्लोग है और पेड़ी जो है पैड़ी को हम लोग कि हम विंटर में नहीं लगा सकते हैं। हम लोग परी गोजा इस सब चीज को भी केहनाट ग्रों इन यू था वाय विकारल खल फ्लेस ब्लेस आध में नौट जूतर्फ को सब्सक्राइब कनौतर्फ लेज्च्रॉब धिस रेंफॉल लेस्जर रेंफॉल रेंफॉल होते हैं। इसमें रेंफॉल ना मुम्किन होता है रेंफॉल इसमें ना के बराबर होता है जिसके कारण जो है हम लोग खरीफ करेफ क्रॉप को विंटर सीजर में नहीं लगा सकते हैं तो ठीक है तो यहाँ पर खरीफ में पैडी मेज मिलेट सोया बीन इसमें लगाया जाता है सोईंग किया जाता है सोईंग और सप्टेंबर में यह सब्टेंबर में इसको लास्टल्स पर जाते हैं तो इसको कडाई करते हैं कहीं कहीं अप्तूवर तक चला जाता इसकी कडाई करने में और वो अपने अपने च्र के हिसाब से वैसा होता है अब हम लोग पढहेंगे हैल आप हम लोग पढ़ेंगे की खरीद के बार जो है नावी कह भूख लेखम पर देश नञाबीर नवी क्रौतव रभी क्रौते वाले में पढ़ेंगे लाइनी कि यह लिव एक भूख सेंट में रोधा है विंटर सिजर्गाव अक्टूबर तुमार्च अक्टूबर तूभ मार्च में इस पूर्ड रोख रहते हैं देखेसी रवीक रॉट्फ जो आ एकटूबर के एक ओर मंथ फेच सकते हैं सो इनब और अक्टूबर और नुव़मबर में इसको अखरा दिया जाता है मार् ich April में इसको हर्वेस्ट किया जाता है मार्ट उप्रिल में इसको अप्रिय कर दिया जाता है मार्श ठिया श要ते हं तो इसमें जो आपके भूआय का समय थिसमें उत्ता पानी की जमनत नहीं होदी यह ग्रॉत है इनको बरसात में नहीं करा सकते हैं इनको अगर हम चाहे जुलाई अगस्त में ग्रोव करना तो यह नहीं ग्रोव हो पाएगे इसमें आते हैं आपके वीट ग्राम पी स्ट मस्टर्ड इस थिस ये लिसट यह हमारे ग्रो करते हैं तो इसमें कि क्रौद है Г्राम पी मस्टर्ड और इसिट को खंश जाता है के हमारे रवी-क्रॉप ग्रॉंब वेंटर सीर्भी क्राप्ट रबेंटर वीनतर किलिवाल त्यांट कराया जाता है और सलवर अर्फ्छालमने क्या हाथ आप बेहसिक प्रक्राथिस अफ क्राप्ड्रोड़क्शन लावि해서 बेसिक प्रक्राप्टीश ओफौड रघ्वा update बेसिक प्रैक्टिस और शुक्राप क्रोड़क्शन के लिए सुरूर से प्राइक्टिस की जाती यह बेसिक प्राइक्टिस तो ग्रॉप क्राइक्टिस के लिए स्वेशिक है च्पैस्ट करते हैं वी टे प्रयक्टिस करते हैं प्रस्ट करने चाहिए में की टेच्टिस कर दिवेश एंग कर दिवेशन कुँष एग लृफ अव्यू टिवेश अव्यू अव्यू टिवेश इंगिटवब्स अव्यू एंगि रूप्नाफ आस व्यू अव्यू और सब्सिति अरॉ अठीडिय इंग थे म नहीं अंभाइए फार्मर और मंड़ारоны ऑवर बीर सौब को किया कि आप हम आप नहीं फार्मर करते हैं फार्मर ये थोरी देर के लिए थोरी रहने सब्सक्राइब की तैयारी होती है तो कल्टिवेशन ऑफ प्लॉप इन्वार्व सब्सक्राइब एक्टिविटीज अंडर्टेकन वाइफ फार्मर ओवर प्रियर आफ टाइमें होदा है फार्म अंब पुपटर्म, लाज नमबर управटास, मतलब अबब करें जाये लिए निखें हैज नमबर हम और farmer farmer have to perform have to perform perform large number of tasks large number of tasks they have to perform large number of tasks in sequence some lemme in sequence which I can be a ready sequence sequence कि आपर वाल रोते हैं क्रौप प्रोभक्टेशन से पहले की इस बहुत सारी एक्टिविश इन्वावब होते हैं जो कि तौरा ही किया जाता है है farmer अब कर फ़न लाज्वर आवर साथ उनको बहुत साथ परफॉर्म कि आया गा घुना होता है इन सिक्वेंस में और वो हमेशा गुड़ क्रॉप्स गुड़ फसल ही चाहते हैं तो यह जो है उनके प्राक्टिस पर निलवार करती है कि इस तरह से प्राक्टिस उन्होंने किया है और इसको बोलते हैं अग्रिकल्चर प्रैक्टिस तो यहां पर वेरियस टास्क परफॉर्म बाइब कर्फॉर्म फर फ conception कि और फिंट सब्साच पर वाइब कि ऑनगा ळाग्ड पर फवाग्ड बिडियस तर सपोंगे ऑनगा है से बढ़ होग्स 21 femeur अग्रॉ GR चृपॉ ऐसे हैं गोड स्ब्षजित का अग्री क्या करें है कोरू है क्या काथे हैं गी कोज्ञी के तूल ऐ गर कार प्रैक्टिस के टें छो तैस्क लम लोग परफॉर्म करते हैं अपने अच्छी फ़सल दो इस त disp हम दोगा थे है agricultural practice these are called agricultural practice the what all things are done by the farmer what are the basic practice done for farmers the cultivation of crop अप्रस्डारे होती है जो की फार्मर अपने कंदों पर लेते हैं और उनके डिस्पांसिबिटी कुछ प्रियर और टाइम तक चलती है फार्मर्स है प्रफॉर्म लाज लम्बर अबकास्क करने पड़ते हैं Various tasks performed by the farmer to produce good crop is called agricultural tasks. Good crop को produce करने के लिए farmers की जो प्राक्टिस होती है उसको agricultural task कहते हैं. Various agricultural practice at different stage are carried out is जो जो एकल्ट्राइब प्राक्टीस है उसके वारे में जाने नहीं हम लोग क्या एकल्ट्राइब फार्म लोग पर्फॉर्म करते हैं so student the various practice kishsh Chiriki practice various agriculture various agricultural agri cultural cultural practice practice various and the cultural practices which are kind out at various stage which are carried carried out at various stage various stage various stage of crop production अब हम लोग देखेंगे कि कौन से अग्रिकल्चटर प्राक्टिस को फार्मर करते हैं और फिच आर काई अट फिर्यस स्टेज अफ प्रॉप क्रॉप प्राक्टिस और किसां लो ग्रिप्राइब करते हैं which are carried out at various stage of crop production यह भी कोई मामुली टास्क नहीं है वह स्टॉंग टास्क बेरियस स्टेज आफ प्रॉडक्शन के लिए वो क्या क्या प्रैक्टिस करते हैं यह है अग्री कुल्च्रल प्रैक्टिस में यहां पर हम बाप देखें अग्री कुल्च्रल प्रैक्टिस अग्री कुल् इस प्रैक्टिस अग्री कुल्च्रल प्रैक्टिस विच आप बाइज परफोर्म रफार्म टार्फार्म लग की तरह से अग्री के प्रैक्टिस करते हैं वह इस तरह से हैं पहला हो गया preparation of soil first is preparation preparation of soil मिट्टी को तयार करना देखिए what we do for preparation more preparation is done for the agriculture that is पहला उनका होता है वो प्रक्रितिक रूप से तयार होना पड़ता है soil को prepare करना soil हर जकर एक जैसी नहीं हो दिये कहीं खाबर कही टाइप कही सग कही पत्त तो उसको तयार करना होता है तो दी जार देगराइज वह पर आप गये तो देखेंगे कि वहाँ हम जो है जब हम लोग नहीं यह हुते हैं तो उसके मैं मिट्टी हर जिए प्रटी हुई है कहीं बड़े-बड़े मिट्टी के क्राम से वह सब क्राम से दिखाई देंगे तो वैसे में आप फसल नहीं पाएंगे और उसमें आप फसल नहीं लगा सकते हों इसी के लिए उनको प्राक्टिस करना परता है सो न्याएएल करते हैं उसमें करते हैं उसकी यह सवाइन करते हैं फिर तीसरा जब बोने के और humus rich मतलब more fertile तो अगर मांग लिए कि उसका अगर आभाव है तो मार्केट से मैनुर बगरा ला करके after sowing वो mannering करते हैं ताकि nutrients मिलते रहें फसल्स को nutrient मिलते रहें यह बुआई की बात की परक्रिया है मिट्टी को तयार किया की मिट्टी को तयार करने के बाद sowing की परक्रिया में हम बोलाते हैं अजब बुआ ही हो जाता है तो उसमें मैनुरिंग करते हैं ताकि उचित पोशन मिलता रहे पौध ही कोई कोई को पोशन के सिकार ना हो तो मतलब सो मैणृ इंग नेसेसली 3rd is adding manner and fertilizer I manual and 40 lighters and 40 lighters 4th is irrigation 4th what we perform irrigation how do you stop it out of the irrigations 4th irrigation 7th protecting from weeds protecting from weeds from weeds from weeds 6th is harvesting 6th harvesting harvest and 7th is store after cutting water to go to storage because we practiceags there are we are only in the main 7th practice first we are prepared for it we will be fresh water it will be a better taste of our पानी के फ्रून को पौधे क्यम उपर ले आते हैं पानी के सहायता से पौधे प्र दम जाते हैं मतलब कि गुट करता है वाटर जैलं के फ्रू आटाव जै deben के फू सिर्फ तक रही सब्स सवर्ले deputy तक वाटर को कहा ते तो इसमें क्या होता है कि irrigation, so irrigation is necessary because irrigation helps in, irrigation से क्या होता है कि water, water helps in minerals and nutrient transport में बहुत important भूमी का लिवाते हैं फिफ्ट चीज कि अगर हम कोई फसल लगाते हैं, तो उसमें क्या होता है, कि फसल लगाने के बाद होता है कि उसके साथ अगर कोई भी फसल लगाए तो उसके साथ अलग से कोई नए नए फसल उसमें जनमने सुरू हो जाते हैं, तो वो क्या करते हैं, कि मान लीजिए कि उसमे के साइट से जो फसल लगाएं उनके साथ कुछ बगल से जो फसल पैदा हुए है उनको खटाते हैं तो इसको कहते हैं प्रोटेक्टिंग फ्रॉम वीट्स उसको जा करके हास से नोच करके खेक दिया जाता है चुकि उनका भोजन कुछ यह फिख लेते हैं उनका पानी कुछ कर दें हैं जब कटाई करते हैं इसके बाद काटने के बाद क्या होता है कि उसको मोग कारो करे ए राते हैं या को rich जालेते हैं या कोई अन च्वाइब कर बाय। है जाता है टाकि उन में कुछ लोगे इससंतर आता है। उसमें ग्रैन को स्टोरीत याता है लास्ट टो प्रैक्टिस है उनके साथी का है इसे प्रैक्टिस सोगे सबस्क निले nucle deserve स्वीरणर जरूरी होता है इसलिए केलिए करते हैं के बार जो है वह नीट्रिंट披े जाए गृता है याशकी सब्सक्रारस के निकालते हैं और वे लोग कवार के निगाल देते हैं जिनसे उनके पौधे ही सारे न्यूट्रियंस को यूज कर पाए उनको प्रोटेक्टिम फ्रॉम वेट्स यह जो है इसके बाद जब पूरे सीट्स मेगरा सब मैचर्ड हो जाते हैं तो उनको काट लेते हैं हस्वा होता है उससे उनको क तो यह स्टोरेज हो गया तो अब हम लोग करते हैं इसके बाल है कि बैसिक एंडिकटिर्टर ग्राक्टिस गरशा ही तो में सबसे पहला यूजिए परेशहयों सबसे पहला इस तेप है बच्छों प्रिरेशे इती एम और और विडियों और यह पर आज खत्म कर रहा है और तब तक आप अगले अगले आप से मिलेंगे। और बेरी तांगे अगले क्लास में फिर आप से मिलेंगे।